हेलो स्टूडेंट, आज हम बात करते हैं Ecosystem टॉपिक की। Ecosystem टॉपिक जो है क्लास टेंथ में अवर एनवायरनमेंट चैप्टर में है और क्लास टेंथ और ट्वेल्थ में ये दोनों ही टॉपिक जो हैं आते हैं बोर्ड एग्ज़ाम्स में। तो क्लास टेंथ और ट्वेल्थ में ये लॉन्ग या शॉर्ट में पूछा जाता है क्वेश्चन, तो फोर मार्क्स में ये आता है। तो बात करते हैं हम लोग Ecosystem की कि Ecosystem क्या होता है। सबसे पहले बात करते हैं Ecosystem वर्ड की। Ecosystem टर्म या Ecosystem कॉन्सेप्ट या Ecosystem का आइडिया जो सबसे पहले जिसने दिया उनका नाम क्या था, एजी टांसले। 1935 में एजी टांसले ने क्या किया, हमको Ecosystem टर्म या कॉन्सेप्ट के बारे में बताया। कभी-कभार ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में ये पूछा जाता है कि Ecosystem का आइडिया कॉन्सेप्ट किसने दिया, तो आप एजी टांसले को बताएंगे। और यह कभी पूछा जाता है फादर ऑफ Ecosystem, अगर फादर ऑफ Ecosystem के बारे में पूछा जाता है तो आप अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट के बारे में बताएंगे। तो ये दो क्वेश्चंस आपके बन सकते हैं यहाँ पे। अब बात करते हैं Ecosystem की। Ecosystem क्या है सबसे पहली चीज़ तो Ecosystem की ये डेफिनेशन जो है ओडम ने दी है, the basic functional unit of organism and their environment interacting with each other and with their own component. तो ये डेफिनेशन जो है ओडम ने दी है। तो इसमें ओडम ने कहा है कि जब फंक्शनल यूनिट होती है ऑर्गेनिज्म की और वो एनवायरनमेंट के साथ में इंटरेक्ट करती है आपस में एक दूसरे कंपोनेंट के साथ में, तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, Ecosystem कहते हैं। तो Ecosystem की डेफिनेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप अपने ओन वर्ड्स में भी लिख सकते हैं। आपसे एक सिंपल डेफिनेशन मैं आपको बताता हूँ कि Ecosystem की सिंपल डेफिनेशन क्या होगी। Ecosystem में क्या होता है, बायोटिक और एबायोटिक कंपोनेंट। तो आप इतना लिखेंगे, when biotic and abiotic component are interact, are interact with their environment is called ecosystem. तो ये आपको इतना याद रखना है, बायोटिक और एबायोटिक कंपोनेंट जब एनवायरनमेंट से क्या करते हैं, इंटरैक्ट करते हैं, तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, Ecosystem कहते हैं। तो Ecosystem के यहाँ पर दो कंपोनेंट्स हैं, Ecosystem को डिवाइड किया गया है, एक बायोटिक और दूसरा क्या है, एबायोटिक। तो बायोटिक का मतलब होता है लिविंग, बायोटिक का मतलब क्या होता है? लिविंग, यानी बायोटिक कंपोनेंट कैसे होते हैं? वो हमारे लिविंग कंपोनेंट होते हैं। तो बायोटिक कंपोनेंट को क्या किया गया है? थ्री पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। प्रोड्यूसर, पहला है हमारा प्रोड्यूसर। तो प्रोड्यूसर में एक वर्ड छुपा है प्रोड्यूस करना, और अर्थ पर एनर्जी सबसे पहले प्रोड्यूस कहाँ होती है? प्लांट में। तो प्रोड्यूसर्स कौन हो गए? प्रोड्यूसर ऐसे ऑर्गेनिज्म हो गए जो अपना फूड खुद प्रिपेयर करते हैं। When those organism which can prepare their own food with the help of photosynthesis process, यानी फोटोसिंथेसिस प्रोसेस के थ्रू जो ऑर्गेनिज्म अपना फूड प्रिपेयर करते हैं वो क्या कहलाते हैं? हमारे प्रोड्यूसर, जैसे कि प्लांट। तो कैसे प्रोड्यूस करते हैं? यहाँ पर एक रिएक्शंस मैंने करके दिखाई है। यहाँ पे फोटोसिंथेसिस में जो रिएक्शन इन्वॉल्व होती है, तो फोटोसिंथेसिस क्या है सबसे पहले आप समझ लीजिए फोटोसिंथेसिस क्या है। फोटोसिंथेसिस में कहा जाता है जब carbon dioxide, water, carbon dioxide, water, sunlight और क्लोरोफिल, ये चारों चीज़ें जब मिल जाती हैं तो क्या होता है? फोटोसिंथेसिस प्रोसेस होता है। और क्या बनता है? तो बनता क्या है, आपको ये हमेशा याद रखना है, ग्लूकोज बनता है, हमको ऑक्सीजन मिलती है और वाटर जो है ड्रॉपलेट फॉर्म में, वेपर फॉर्म में फॉर्म हो जाता है। तो यहाँ पर हमने आपको बता दी फोटोसिंथेसिस की डेफिनेशन। तो फोटोसिंथेसिस की डेफिनेशन क्या होती है? When green plant prepare their own food with the help of, with the help of sunlight, chlorophyll, water and carbon dioxide is called photosynthesis. तो ये प्रोड्यूसर्स कौन हो गए? वो जो अपना खाना खुद बनाते हैं, यानी प्लांट, पेड़ पौधे जो अपना खाना खुद फोटोसिंथेसिस प्रोसेस के थ्रू प्रिपेयर कर लेते हैं, वो हमारे क्या कहलाते हैं? प्रोड्यूसर्स कहलाते हैं। नेक्स्ट है कंज्यूमर्स। कंज्यूमर वो ऑर्गेनिज्म होते हैं जो फूड को कंज्यूम करते हैं। तो कंज्यूमर, जो प्रोड्यूसर ने क्या किया, एनर्जी को प्रोड्यूस किया। अब जो प्लांट में जो एनर्जी है उसको क्या करेंगे? तो कंज्यूम कौन करेगा? एनिमल्स करेंगे। तो वो हो जाते हैं हमारे कंज्यूमर्स। तो कंज्यूमर को फोर पार्ट में डिवाइड किया गया है। पहला है प्राइमरी कंज्यूमर्स। प्राइमरी कंज्यूमर्स कौन से होते हैं? प्राइमरी कंज्यूमर वो होते हैं जो प्लांट ईटिंग एनिमल्स होते हैं, यानी जब कोई, कोई एनिमल प्लांट को खाता है तो वो हर्बीवोरस कहलाता है। तो प्राइमरी कंज्यूमर्स कौन से हो गए? Primary consumer are those organism which can eat plants only is called primary consumer. इनको आपने छोटी क्लास में हर्बीवोरस एनिमल पढ़ा होगा। हर्बीवोरस एनिमल्स कौन से होते थे? जो प्लांट ईटिंग होते थे। तो उन्हीं को हम लोग क्या कह रहे हैं यहाँ पर? प्राइमरी कंज्यूमर्स कहते हैं। इनको आप हमेशा याद रख लीजिए शॉर्ट में, प्लांट ईटिंग एनिमल है। प्लांट ईटिंग एनिमल्स जो होते हैं उनको हम लोग क्या कहते हैं, प्राइमरी कंज्यूमर कहते हैं। एग्जाम्पल हो गया काउ, गोट, ये हमारे हर्बीवोरस एनिमल जितने भी होते हैं वो प्राइमरी कंज्यूमर में आ जाते हैं। नेक्स्ट है हमारा सेकेंडरी कंज्यूमर। सेकेंडरी कंज्यूमर्स क्या होते हैं? सेकेंडरी कंज्यूमर ये वो एनिमल्स होते हैं जो हर्बीवोरस एनिमल को ईट करते हैं। तो यहाँ पर आपको सिर्फ इतना याद रखना है कि हर्बी, हर्बीवोरस एनिमल को क्या करते हैं, ईट करते हैं। Some animal eat other animals like herbivorous animals is called secondary consumer. तो सेकेंडरी कंज्यूमर वो एनिमल्स होते हैं जो क्या करते हैं, हर्बीवोरस एनिमल्स को ईट करते हैं, खाते हैं। तो क्या हो गया उसमें एग्जाम्पल आपका कैट, डॉग। नेक्स्ट अब बात करते हैं टर्सरी कंज्यूमर की। टर्सरी कंज्यूमर में क्या होता है कि जब कोई कार्निवोरस एनिमल किसी दूसरे कार्निवोरस एनिमल को खाता है, when carnivorous animal eat another carnivorous animal so it is called tertiary consumer. तो यहाँ पर क्या किया जाता है, कार्निवोरस एनिमल क्या करता है, ईट करता है दूसरे कार्निवोरस एनिमल्स को। तो यहाँ पर तो एग्जाम्पल क्या हो गया, स्नेक हो गया, बर्ड हो गया। ये आपको यहाँ पर याद रखना है। क्या है टर्सरी कंज्यूमर्स क्या होते हैं, जो कार्निवोरस एनिमल को ईट करते हैं। Carnivorous animals eat by other animal, other carnivorous animal. तो ये आपको याद रखना है टर्सरी कंज्यूमर्स कौन से होते हैं। टर्सरी कंज्यूमर वाले एनिमल वो एनिमल होते हैं जो कार्निवोरस एनिमल को खाते हैं। या आप इतना याद रखिए, कार्निवो, एक कार्निवोरस एनिमल दूसरे कार्निवोरस एनिमल्स को अगर खा रहा है तो वो हमारे क्या हो जाएंगे, टर्सरी कंज्यूमर्स हो जाएंगे। एग्जाम्पल स्नेक, जैसे इसने आपने देखा होगा स्नेक क्या करता है, फ्रॉग को खाता है, बर्ड फिशेस को खाती हैं, तो ये भी क्या है, कार्निवोरस एनिमल्स हैं। लास्ट है आपका इसमें टॉप कार्निवोरस। टॉप कार्निवोरस के जो एनिमल्स होते हैं इनको हम लोग क्वाटरनरी एनिमल्स भी बोलते हैं। और ये एनिमल्स वो एनिमल्स होते हैं जो किसी एनिमल्स के द्वारा किया गया हुआ शिकार नहीं खाते हैं, ये खुद किसी का शिकार भी नहीं बनते। ये वो एनिमल्स होते हैं जो किसी एनिमल्स को खुद मारते हैं तो खाते हैं, या कोई एनिमल अगर मरा पड़ा हुआ तो उसको ये नहीं खाते, खुद का शिकार किया हुआ एनिमल खाते हैं और खुद का शिकार ये नहीं बनते हैं किसी भी एनिमल का। तो ऐसे एनिमल्स को हम लोग क्या बोलते हैं, टॉप कार्निवोरस एनिमल्स बोल देते हैं।
अब इसके बाद नेक्स्ट है एक बायोटिक का थर्ड पार्ट डिकम्पोजर। डिकम्पोजर को हम लोग कई और नाम से भी जानते हैं। तो डिकम्पोजर्स को हम लोग सेप्रोट्रॉफ के नाम से भी जानते हैं और इसको हम लोग ऑस्मोट्रॉफ भी बोलते हैं। तो ये डिकम्पोज, तो डिकम्पोजर्स क्या होते हैं? डिकम्पोजर का मतलब क्या होता है? किसी भी चीज़ को डिकम्पोज करना। डिकम्पोज का मतलब क्या हो जाता है? सड़ जाना। तो डिकम्पोजर्स क्या होते हैं? जब बायोटिक और एबायोटिक कंपोनेंट क्या हो जाते हैं? डेड हो जाते हैं। और डेड होने के लिए उनकी हेल्प कौन करता है? बैक्टीरिया और फंजाई। बैक्टीरिया फंजाई की हेल्प से बायोटिक एबायोटिक कंपोनेंट डिकम्पोज्ड हो जाते हैं और डिकम्पोज होने के बाद वो सॉइल में क्या होता है? इनसाइड चले जाते हैं, सॉइल के अंदर चले जाते हैं और सॉइल की फर्टिलिटी को इंक्रीज कर देते हैं। किसकी वजह से? बैक्टीरिया और फंजाई की वजह से। तो इस पूरे प्रोसेस को हम लोग क्या कहते हैं? डिकम्पोजर्स बोलते हैं। अब हम बात करते हैं एबायोटिक कंपोनेंट की। एबायोटिक कंपोनेंट, एबायोटिक कंपोनेंट का मतलब है, यहाँ पे एबायोटिक का मतलब क्या होता है? नॉन लिविंग, यानी जो भी नॉन लिविंग चीज़ें होती हैं उनको हम लोग क्या बोलते हैं? एबायोटिक बोलते हैं। तो एबायोटिक कंपोनेंट को थ्री पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। पहला है इनऑर्गेनिक। तो इनऑर्गेनिक मटेरियल जो होता है या इनऑर्गेनिक चीज़ें, तो इसमें क्या होता है, नेचर में आपने देखा होगा कार्बन है, हाइड्रोजन है, नाइट्रोजन है, ऑक्सीजन है और आयरन, ये सारी चीज़ें जो होती हैं नेचर में साइक्लिक फॉर्म में पाई जाती हैं और ये कभी भी नेचर से गायब नहीं होती हैं। तो इसलिए इन मटेरियल को हम लोग क्या बोलते हैं? इनऑर्गेनिक मटेरियल बोल देते हैं। दूसरा है हमारा ऑर्गेनिक। ऑर्गेनिक जो होता है इसको हम लोग नॉन साइक्लिक भी बोलते हैं और या हम कह सकते हैं बायोटिक एबायोटिक के बीच का जो लिंक होता है उसको हम लोग क्या कहते हैं? ऑर्गेनिक बोल देते हैं। तो आप इतना याद रखिएगा, ऑर्गेनिक में क्या होता है? बायोटिक प्लस एबायोटिक का क्या होगा? लिंक होगा। बायोटिक एबायोटिक का क्या होगा? लिंक होगा। तो क्या बन जाएगा आपका? ऑर्गेनिक मटेरियल बन जाएगा। तो ये क्या हो जाएंगे आपके? कार्बोहाइड्रेट हो जाएगा, प्रोटीन हो जाएगा और फैट हो जाएगा। नेक्स्ट है हमारा फिजिकल मटेरियल। फिजिकल में एक मेन चीज़ आपको याद रखती, क्लाइमेटिक कंपोनेंट, यानी जो नेचर में या क्लाइमेट में जो भी चेंजेस आते हैं, या जैसे लाइट की वजह से, टेम्परेचर की वजह से, एयर की वजह से, ह्यूमिडिटी की वजह से, मॉइस्चर की वजह से, ये जितने भी कंपोनेंट होते हैं वो हमारे किस में आ जाते हैं? क्लाइमेटिक कंपोनेंट हैं, ये सारे हमारे फिजिकल मटेरियल होते हैं। तो ये एबायोटिक का पार्ट होता है। तो ये टॉपिक जो है बहुत ही इम्पॉर्टेंट है बोर्ड एग्जाम्स के लिए एज वेल एज आपके होम एग्जाम्स के लिए। और ये टॉपिक जो है आपका लॉन्ग में क्वेश्चन पूछा जा सकता है, शॉर्ट में पूछा जा सकता है, ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इसको आप बहुत ही अच्छी तरह से लॉन्ग में प्रिपेयर करें।
बहुत अच्छी तरह से। और ये बहुत ही अच्छा टॉपिक है, इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ईजी टॉपिक है, आप इसको ईजिली रिवाइज करते रहें, आपके एग्ज़ाम में ये हंड्रेड परसेंट आने वाला क्वेश्चन है। Okay, thank you.